जिस तरीके से अब मामले गांवों में बढ़ने शुरू हो गए हैं, कितना चिंताजनक देखते हैं आप? सरकार की तरफ से जिस तरीके से कदम उठाए गए, ऑक्सीजन की लगातार कमी रही, कालाबाजारी हुई, आप किस तरीके से देखते हैं? आप अक्सर सरकार की तारीफ ही करते नजर आते हैं। फिलहाल की स्थितियां बिगड़ी, सरकार पर भी सवाल उठे कि पहले से तैयारी नहीं की, लापरवाही थी, ऑक्सीजन की कमी हुई, इंजेक्शन की कालाबाजारी हुई। अब आप क्या कहेंगे सरकार के जो कदम उठाए गए?
एक नया ऑक्सीजन का प्लांट जो नेशनल हाईवे उन्होंने कहा हम एक महीने के अंदर तैयार कर देंगे।
नमस्कार, मैं हूं देवेंद्र, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी। कोरोना की स्थिति लगातार देश प्रदेश में बिगड़ती जा रही है। हालांकि haryana में लॉकडाउन लगाया गया था एक हफ्ते का, जिसके बाद कल के अगर आंकड़ों की बात करें तो 24 घंटे में आंकड़ों में थोड़ी कमी आई है, यानी कि स्थिति में थोड़ा सा सुधार हुआ है। लेकिन अब चिंता की बात यह है कि शहरों की बजाय गांवों में कोरोना फैलने लगा है। ग्रामीण क्षेत्र से ही आते दो निर्दलीय विधायक मेरे साथ हैं, आइए उनसे बातचीत करते हैं। रणधीर गोलन निर्दलीय विधायक है पुंडरी से, और नैनपाल रावत पृथला से निर्दलीय विधायक, और दोनों चेयरमैन हैं। इनसे बात करते हैं सरकार की तरफ से जो कदम उठाए जा रहे हैं और जो स्थिति फिलहाल है उसको किस तरीके से देखते हैं। गोलन साहब, सबसे पहले आपसे शुरुआत करूंगा। जिस तरीके से अब मामले गांवों में बढ़ने शुरू हो गए हैं, कितना चिंताजनक देखते हैं आप?
जहाँ तक कोरोना वायरस की गांव की बात है तो गांव के अंदर कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं। पिछली बार भी कोरोना जैसी महामारी पूरे विश्व पर, देश पर और haryana प्रदेश पर आई, लेकिन इस बार एक बड़े रूप में haryana प्रदेश के अंदर ये बीमारी आई है, जो कि अब गांव के अंदर भी एंटर कर चुकी है। और इसके बचाव के लिए सबसे ज़्यादा तो ये भी अपने अपने घरों में लोग रहे, सुरक्षित रहे। मेरी तो अपने हल्का वासियों से एक ही अपील रहती है, भाई सब अपने घरों में रहो, मास्क लगा कर रखो, दूरी बना कर रखो। और भगवान से भी यही प्रार्थना करा भाई कम से कम यह बीमारी ज़्यादा ना आए, क्योंकि खतरनाक बीमारी है। और मैं
सरकार की तरफ से जिस तरीके से कदम उठाए गए, ऑक्सीजन की लगातार कमी रही, कालाबाजारी हुई, आप किस तरीके से देखते हैं?
जहाँ तक मेरी विधानसभा की बात है, मैं तो इस भगवान का शुक्रिया अदा करूँगा कि मेरी विधानसभा में कुछ केस हुए, कुछ डेथ भी हुई हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर मेरे फतेहपुर पुंडरी, आबड़ी और चुड़ माजरा गांव में पाँच छः जगह डेथ हुई हैं, जो कि बड़ी दुखदाई है। नौजवान साथी थे, नौजवान बहनें थी। लेकिन जहाँ तक सरकार की दृष्टि की बात है, उस दृष्टि से मेरे क्षेत्र में इस प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है भाई किसी को ऑक्सीजन की दिक्कत हो, किसी और प्रकार की दिक्कत हो। और मैंने तो अपने सभी जो हमारी दो सी एस सी हैं, एक कोल में है और पुंडरी में है। डॉक्टरों को भी हिदायत दी हुई है भी किसी भी प्रकार की समस्या किसी पेशेंट को ना आने दे। अगर किसी पेशेंट को कोरोना पॉजिटिव मिलता है और उसको ज़्यादा दिक्कत है, ऑक्सीजन लेवल की दिक्कत है, तो उसको तुरंत सिविल हॉस्पिटल कैथल में एडमिट कराएं। और वो दोनों एस एम ओ बढ़िया काम कर रहे हैं, पूरा स्टाफ अच्छा काम कर रहे हैं। और मेरे क्षेत्र में तो भगवान से प्रार्थना करते हैं ना ही ये बीमारी आए तो ज़्यादा बेटर है। और ऑक्सीजन वगैरह की मेरे क्षेत्र में अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं, कल का भगवान ना पता नहीं क्या कर देगा।
बिल्कुल, तो पुंडरी की बात कर रहे थे और उन्होंने कहा वहाँ पर किसी तरीके की दिक्कत नहीं है। नैनपाल रावत हैं। रावत साहब, आपके एरिया का किस तरीके का हाल है इस कोरोना काल में, सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा, फिर सरकार की बात करें।
देखिए, इस बार मेरे क्षेत्र में भी, क्योंकि जो पीछे कोरोना आया था तो बहुत कम असर मेरे क्षेत्र में इसका हुआ, इक्का दुक्का लोगों को छोड़कर कोई कोरोना का पेशेंट नहीं था। लेकिन इस बार गांव में बहुत ज़्यादा तादाद में, एक एक गांव में पाँच पाँच छः छः डेथ भी इससे हुई हैं, कई कई पेशेंट भी जो है इससे संक्रमित हुए हैं। तो मैं समझता हूँ कि इस बार ये शहरों के साथ साथ गाँव में भी फैला और एक जो इसका जो स्ट्रेन था, जो इसकी स्थिति थी, वो पहले से बहुत ज़्यादा गंभीर थी। बहुत सारे युवा साथियों को अपनी जान गंवानी पड़ी, बहुत सारे नज़दीकी लोगों को अपनी जान इसमें गंवानी पड़ी और मैं समझता हूँ कि इस बार गाँव में भी पूरी तरह से फैला है।
आप अक्सर सरकार की तारीफ ही करते नजर आते हैं, फिलहाल की स्थितियां बिगड़ी, सरकार पर भी सवाल उठे कि पहले से तैयारी नहीं की, लापरवाही थी, ऑक्सीजन की कमी हुई, इंजेक्शन की कालाबाजारी हुई। अब आप क्या कहेंगे सरकार के जो कदम उठाए गए हैं?
देखिए, मैं सरकार की जो तारीफ़ है वो किसी तरह से झूठी नहीं करता, ना ही किसी लाग लपेट में करता। सरकार ने जितने कदम उठाए हैं, जैसे मैं कहूँ कि मेरे यहाँ सारे क्वारंटाइन सेंटर अलग अलग बनाए गए, दो ज़िलों में मेरी विधानसभा पड़ती है, पलवल और फरीदाबाद। वहाँ के सिविल हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने, नर्सेज ने, पुलिस अधिकारियों ने, आपके सफाई कर्मियों ने जिस तरह से इसमें भूमिका निभाई है, निसंदेह वो काबिल तारीफ़ है। और जहाँ तक मैं बात सरकार की कहूँ, माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी की कहूँ कि उन्होंने अपनी स्ट्रेटजी से हर ज़िले में जाकर हर हॉस्पिटल का दौरा करके, क्योंकि ऑक्सीजन की कमी होना स्वाभाविक था, जब चीज़ें पर्याप्त मात्रा में नहीं होती हैं, जिसका ये अंदेशा नहीं होता कि अचानक कोई ऐसी बीमारी आ जाए जिसके लिए अगर दस हज़ार की हमारे पास लोगों की ज़रूरत है चीज़ें देने के लिए और एक साथ लाखों को देनी पड़ जाए, तो निश्चित तौर पर, और एक ये भयानक जो स्थिति एकदम सामने आई, उसके कारण हमारे जो ग्रामीण हैं या आमजन हैं, उन्होंने इस चीज़ को स्टॉक करना शुरू कर दिया। जैसे मैं कहूँ कि अगर मेरे घर में कोई पेशेंट नहीं है तो फिर भी मैं दो सिलेंडर रखूँ। इस प्रकार से लोगों ने, चाहे वो ऑक्सीजन के यंत्र थे, चाहे ऊपर उसे लगाने का कोई एडोप्टर थे, इंजेक्शन थे, उन सबको स्टोर करना शुरू कर दिया। मैंने एक वीडियो भी पीछे जारी की थी कि भाई जब तक कोई ऐसी चीज़ नहीं आए। और मेरे क्षेत्र के एक युवा की हालत बहुत गंभीर थी, तो मेरी मिसेज को, मेरे बच्चों को भी कोरोना था, और कोरोना होते हुए कि मेरे जब देखा जाएगा, जब मैसेज के लिए कोई विपता आएगी, मैंने वो सिलेंडर भी उसको उसको जो ना दे दिया था कि भाई मेरे घर से उस सिलेंडर को उठा लें, क्योंकि मैंने वो मेरे घर में कोरोना था इसलिए मैंने मंगाया हुआ था। तो चीज़ों को संभालना नए नए, और मैं समझता हूँ कि इस बार सिविल हॉस्पिटल्स में जिस प्रकार का आ, आ, मैंने कई क्रिटिकल पेशेंट फरीदाबाद और पलवल सिविल हॉस्पिटल में एडमिट कराए, जिनकी बचने की उम्मीद नहीं थी, उनको भी बहुत अच्छी जो ना इन्होंने डोज दे के या अपना वो देखे चिकित्सा दे के उनको बचाने का प्रयास भी किया और वो बच भी गए। तो मैं समझता हूँ कि साधन संसाधन जुटाने में सरकार को समय ज़रूर लगा और आज मैं समझता हूँ कि जो किल्लत आज से एक हफ्ते पहले थी, आज गैस की नहीं है, ऑक्सीजन की नहीं है, इंजेक्शन की भी नहीं है। तो चीज़ें बिल्कुल सुधर गई हैं और मैं समझता हूँ कि सरकार ने इसको कंट्रोल करने का काम किया है।
गोलन साहब, जिस तरीके से सभी मंत्री मैदान में हैं, अलग अलग ज़िले दो दो एक एक ज़िले दे दिए गए हैं, मुख्यमंत्री भी लगातार अब की बार फील्ड में है, आप किस तरीके से देखते हैं?
माननीय मुख्यमंत्री जी का और हेल्थ मिनिस्टर अनिल जी का एक अच्छा प्रयास है कि मेरे प्रदेश के अंदर किसी भी पेशेंट को कोई दिक्कत ना आए। और माननीय मुख्यमंत्री जी ने और सभी मंत्रियों की टीम ने जिले आवंटित किए हैं और उन्होंने प्रशासन के साथ मिलकर एक अच्छी योजना बनाई है और उसके योजना के परिणाम भी अच्छे आए हैं। जैसे मेरे ज़िले की बात है, मेरे ज़िले में पहले ढाई सौ तीन सौ तक संख्या पहुंच गई थी, लेकिन कल की संख्या एट्टी नाइन थी। हाँ, मृत्यु दर इस बार ज़्यादा है, पहले की बजाय मृत्यु दर ज़्यादा है। तो सरकार तो पूरे प्रयास कर रही है और पूरी सरकार पूरी ईमानदारी के साथ इसको बीमारी से निपटने के लिए, कोरोना से निपटने के लिए गंभीर है और माननीय मुख्यमंत्री जी एक अच्छा प्रयास कर रहे हैं। नए प्लांट ऑक्सीजन के लगाने की बात भी है और मेरे विधानसभा क्षेत्र में भी सी एस सी कोड़ में एक नया ऑक्सीजन का प्लांट जो नेशनल हाईवे उन्होंने कहा हम एक महीने के अंदर तैयार कर देंगे, जिसका ग्रामीण क्षेत्र में भी किसी प्रकार की दिक्कत ना आए। एक अच्छा प्रयास सरकार का है, कर रही है।
बिल्कुल। रावत साहब, आप कह रहे हैं कि सरकार बड़े अच्छे कदम उठा रही है, मुख्यमंत्री समेत तमाम मंत्री भी फील्ड में हैं, विपक्ष की तरफ से लगातार आरोप लगाए जा रहे हैं कि ग्रामीण क्षेत्र में कोरोना फैल रहा है, सरकार से नहीं संभल रहा, सरकार को एक साल में क्या तैयारी की, और लॉकडाउन जो लगाया उस पर भी सवाल उठाए कि गलत टाइम पे लगाया है, पहले लगा देना चाहिए था, किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, जब स्थिति कोई आती है तो उसको देखने के बाद ही, उसको भांपने के बाद ही लॉकडाउन का जो, क्योंकि बहुत सारे लोगों का रोज़गार जो डेली खाते हैं, कमाते हैं, उनका भी सरकार को देखना है, व्यापारियों का भी सरकार को देखना है, कर्मचारियों का भी सरकार को देखना है। तो जिस जब समय आता है तभी ये चीज़ें, ये कदम उठाए जाते हैं। और मैं समझता हूँ कि विपक्ष वालों को तो इसलिए नहीं बोलना चाहिए, ऐसी कोरोना जैसी महामारी में भी वो अपनी भूमिका को ठीक से नहीं निभा पाए, वो सरकार को और जनता को सपोर्ट नहीं कर पाए, तो उनका तो कोई बोलने का हक बनता ही नहीं है। जहाँ तक मैं सरकार की बात करूँ, बीपीएल कार्ड धारकों के लिए पाँच हज़ार रुपया पर डे, चाहे वो अगर किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में भी अगर वो अपना इलाज कर रहे हैं तो पाँच हज़ार रुपया पर डे देने का काम, ये पहली ऐसी सरकार है माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी के अनेक राज्यों के अलावा जिसने जिन्होंने ये काम किया है। इसके अलावा जो सिलेंडर है, अब सिलेंडर को ऑनलाइन करके अगर घर में भी किसी को सिलेंडर की ज़रूरत है तो उसको उसके घर पे ही सिलेंडर की जो फिलिंग हो जाएगी। इस तरह की व्यवस्था, क्योंकि व्यवस्था बनाने में चीज़ टाइम लगता है, सिस्टम को संभालने में समय लगता है, तो मैं समझता हूँ कि इस प्रकार की जो योजना, आधुनिक प्लांट जो अभी ऑक्सीजन के, ऑक्सीजन को बाहर से मंगाना और दवाइयों की पूर्ति करना, ये बहुत सारी चीज़ें, जगह जगह अलग अलग हॉस्पिटल में बेड बढ़ाना, बेडों की संख्या बढ़ाना, ऑक्सीजन की और आइसोलेशन की संख्या बढ़ाना, तो ये वेंटिलेटर की संख्या बढ़ाना, ये बहुत सारी चीज़ें मैं समझता हूँ कि एक हफ्ते में जिस प्रकार से माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने स्वयं घूम घूम कर ये की है, वो कोई आसान कार्य नहीं था।
तो आप मानते हैं स्थिति कंट्रोल में है?
बिल्कुल निश्चित तौर पर स्थिति कंट्रोल में है और कोरोना के जो केस हैं वो कम भी होने लगे हैं और इसका सीधा सीधा श्रेय हमारे स्टेट की सरकार माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी को और उनकी पूरी टीम को जाता है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। तो नैनपाल रावत और रणधीर गोलन दोनों निर्दलीय विधायक मेरे साथ थे और इन्होंने जिस तरीके से कोरोना की स्थिति प्रदेश में है उसको लेकर जो सरकार की तरफ से कदम उठाए जा रहे हैं उन्हें लेकर मेरे साथ बात की। मैं हूं देवेंद्र, कैमरा के पीछे मेरे सहयोगी अमन। नमस्कार।